नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। जी हाँ, Niidhi kitchen Lifestyle channel पे आप सभी का स्वागत है। होलिका दहन क्यों, कैसे और किस समय किया जाता है, होलिका दहन इस साल किस समय है, क्या है शुभ मुहूर्त, सारा कुछ मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर आप देखें। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हुए तो जल्दी से सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कर दें। पास ही दिखेगा एक छोटा सा बेल बटन, उसे दबाना ना भूलें ताकि मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक आते रहे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले जल्दी से एक लाइक कर दें और स्टार्ट कर देते हैं इस वीडियो को। हर साल फागुन पूर्णिमा के दिन होलिका दहन किया जाता है, जिसके लिए प्रदोष काल का समय सबसे उत्तम माना गया है। लेकिन कई बार इस समय भद्रा होने के कारण होलिका जलाने का समय में अंतर आ जाता है। लेकिन इस बार भद्रा काल दोपहर में ही खत्म हो रहा है, जिस कारण शाम को सूर्यास्त के बाद आप होलिका जला सकते हैं। यहाँ आप जानेंगे होलिका दहन का सबसे शुभ मुहूर्त, विधि और महत्व, सारा कुछ मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो इस वीडियो पे बने रहें आप। तो चलिए अब जान लेते हैं होलिका दहन का मुहूर्त। जी हाँ, होलिका दहन मुहूर्त है आपको 9 तारीख 9 मार्च को शाम के छः बज के छब्बीस मिनट से स्टार्ट होगा और रात के आठ बज के बावन मिनट तक रहेगा। जी हाँ दोस्तों, शाम के छः बज के छब्बीस मिनट से लेकर रात्रि के आठ बज के बावन मिनट तक होलिका दहन का मुहूर्त है, शुभ मुहूर्त है ये। तो चलिए होलिका दहन से रिलेटेड कुछ बातें और शेयर कर लेती हूँ। होलिका दहन का पूजन प्रदोष काल में शास्त्र सम्मत है, तभी पूजन करना चाहिए। प्रायः महिलाएं पूजन कर ही भोजन ग्रहण करती हैं। पूजा सामग्री रोरी, कच्चा सूत, पुष्प, हल्दी की गांठें, खरी मूंग, बतासे, मिष्ठान, नारियल, बड़बुल्ले आदि सब लगते हैं पूजा सामग्री में। तो चलिए अब इसकी विधि जान लेती हैं। यथाशक्ति संकल्प लेकर गोत्र नाम आदि का उच्चारण कर पूजा करें। सबसे पहले भगवान गणेश व गौरी का पूजन करें। ओम होलिकायाय नमः मंत्र से होली का पूजन करें। फिर ओम प्रहलादाय नमः से प्रहलाद का पूजन करें। इसके पश्चात ओम निरसाय नमः से भगवान नरसिंह का, भगवान विष्णु का अवतार का पूजा करें। तत्पश्चात अपनी समस्त मनोकामनाएं कहें। एक कच्चा सूत्र लेकर होलिका पर चारों तरफ लपेट 3 बार परिक्रमा कर लें और चाहे तो 7 बार भी आप कर सकते हैं। अंत में लोटे का जल चढ़ाकर ओम ब्रह्मांड मस्तु कहें।
तो चलिए अब जान लेते हैं होली की कथा और इसके महत्व। इस पर्व को बुराई पर अच्छाई की जीत के रूप में मनाया जाता है। होलिका दहन के दिन एक पवित्र अग्नि जलाई जाती है, जिसमें सभी तरह की बुराई, अहंकार और नकारात्मकता को जलाया जाता है। अगले दिन अपनों को रंग लगाकर इस पर्व की शुभकामनाएं दी जाती है। लेकिन कहाँ से शुरू हुआ होलिका दहन की परंपरा, जानिए इस कथा से। पुराणों के अनुसार दानव राज हिरण्यकश्यप ने जब देखा कि उसका पुत्र प्रहलाद सिवाय विष्णु भगवान के किसी अन्य को नहीं भजता, तो वह क्रोधित हो उठा और अंत में उसने अपनी बहन होलिका को आदेश दिया कि वह प्रहलाद को गोद में लेकर अग्नि में बैठ जाए, क्योंकि होलिका को वरदान प्राप्त था कि उसे अग्नि नुकसान नहीं पहुंचा सकती। किंतु प्रहलाद की भक्ति के कारण होलिका जलकर भस्म हो गई और भक्त प्रहलाद को कुछ भी नहीं हुआ। इसी घटना की याद में इस दिन होलिका दहन करने का विधान है। तो दोस्तों, ये थी पूरी जानकारी होलिका दहन से रिलेटेड। होलिका दहन क्यों किया जाता है, होलिका दहन कैसे किया जाता है, किस समय है, 2020 में क्या है इसके शुभ मुहूर्त, सारा कुछ मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर की हूँ। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करें ताकि लोग इसके बारे में जान सकें। Thank you so much.